ओमकारव, अनीत और अन्याय के विरुद्ध क्रोध करना, प्राणी के लिए स्वाभावि के लिए, किम्तु अहंकारवश क्रोध करने वालों के लिए, मैं ललकार हूँ, मैं ओमकार हूँ, विश्वामित्र की तपस्या भंकरने आई, मैंका को दुर्वासा ने समझाने का प्रित्न किया, किन्तो मैंका के लिए, देवराज इंद्र का आदेश ही सर्वो पनी था, आता हुआ हट पर आड़ी रही, इससे दुर्वासा ने क्रोधित होकर उसे श्राब दे डाला, कि वो और उसकी संतान, दोनों इसका परणाम भोगेंगे, इस घटना की सूचना, दुर्वासा प्रतीक शारत, अपने माता पिता, अंसुया व अत्री रिशी को देते हैं, उधर विश्णू लोक में नारत के पहंचने से, लक्ष्मी उनसे विश्णू के विश्य में पूछती है तभी विश्णू वहां प्रकट हो जाते हैं, कणवरिशी के आश्रम में शकुंतला की सहेलियां उससे हास परिहास कर रही हैं, उसी समय राजा दुश्यंत, ठकाम तथा तुष्णा मिटाने वहां आते हैं, विक्षों को जल देती हुई शकुंतला पर मोहित होकर विजल प जानते हैं कि मैं किसके विश्ण में विचार कर रही हूं, हम जानते हैं कि तुम सती अनुसुया और उनके पुत्रों के विश्ण में सोच रही हूं, स्वामी, सती अनुसुया और दक्ता त्रे से अधिक मैं दुर्वासा के विश्ण में विचार कर रही हूं, कि रुद्रा अवतार से हम कभी यहां आने की अपेक्षा रखते भी नहीं वे अपने ही धुन में खोई रवन करते रहते हैं और जो भी उनसे उचित व्यवार नहीं करता वो उनके कोप का भाजन बनकर उनसे श्राप का उपहार पाता है श्राप तो दुख और पीड़ा का कारण होता है स् एक उपहार क्यों कह रहे है रहता का शाव पार ही होता है एक उसी प्रकार जिस प्रकार अस्वास्त बालक के मुव में डाली गई कट्व उशिदी माधा का उपहार ही होता है दुर्वासा का शाव तदकाल दुखदाई होते हुए भी शाप इत्व्यक्ति के लिए अंत में कञ्यालकारी ही सित होता हुए इसलिए तुम्हें दुर्वासा के शाव के विशे में अधिक चिंता करने के आवशक्ता नहीं करें आपने स्थिति इस्पष्ट करती तो आप मैं निश्चिंत हो गएंगी स्वामी शकुन्सरी वो रहा महल महल के निकट पहुँच गए ना यजर्ड़्य करने तुम्हें तुम्हें अल्बर वाह, अत्य संदर भैरो, कौन हो तुम? कहां चले जा रहे हो? हमें महाराज तुष्ण से मिलने जाना है क्यों मिलना है महाराज से? अत्य आवश्चक है हमारा उनसे मिलना और तुम हो कौन? कहां से आए हो? हम सब कण्व रिशी के आश्रम से आए है ये गौत्मी माई है, ये कण्व रिशी की पुत्री शकुंतला है आप दोनों कण्व रिशी के शिश्य हैं? हाँ, अब हम भीतर जाएं नहीं, महाराज की आज्या के बिना भैल में प्रवेश करना संभव नहीं है कैसे प्राप्त होगी महाराज की आज्या? आप सभी यहीं प्रतिक्षा कीजिए, हम जाकर महाराज से निवेधन करते हैं, चलो महाराज की जय हो कहो प्रहरी महाराज, राजमेल के द्वार पर कुछ आश्रम वासी आए हुए है कौन है ये आश्रम वासी? कण्व रिशी की आश्रम से आए है दो उनके शिश्ये हैं, एक उनकी पुत्री है शकुंतला और साथ में एक व्रिद्दा गौतमी माई है शिश्य, शकुंतला, गौतमी माई, कौन है ये सब? ठीक है, वो जो भी हो हमारे आग्या है, उन्हें अंदर आने दिया जाए जो आग्या महाराज? आप किस्चिन्ता में पड़ गए महाराज? सोचते हैं कि आश्रम वासी अचानक हमसे भीट करने कैसे चलिया आए? वन व्यवस्था, अथ्वा आश्रम के लिए कुछ साहता की अवश्यक्ता होगी अथ्वा आप कभी आखेट में गए होंगे तो वन में आश्रम वासियों पर कृपा करके साहता देने का वच्चन दे आए होंगे संभव है उसी उद्देश से आए हूँ? नहीं पुरोह जी नहीं, हमने कभी किसी को ऐसा कोई वचन नहीं दिया और नहीं हम किसी गौत्मी और शकुंतला को जानते महराज की जै हो जिन महापरहत्रमी और चक्रवर्ती राजा की जैजेकार संपूर्ण आर्या वर्त में गूंज रही है वे शकुंतला को नहीं जानते कणवरीशी के आश्रम में आकर आपने जिस से गंधर्व विवाह किया आप उसको नहीं जानते अंग आप कहते हैं कि हमने कणवरीशी आश्रम में आकर इस इस्तुरी के साथ गंधर्विवाह किया है हाँ महाराज दुशन, आश्रम में रहने वाले शकुंतला की सख्या ही नहीं, आश्रम के पशुपक्षी और पेड़ पौधे पी इस घटना की साक्षी है, आप से गंधर्व विवाह करने के पस्चाथ शकुंतला अब गर्भती हो चुकी है, इसलिए कण्वरुशी ने निव और वही कह रही हूँ, नहीं, यह सकते नहीं, इसकते है, मिध्या रोफ है, आप हस्सिमापुर के पुर्व वंद्ची राजा पर मिध्या रोफ लगा रही है, हमने तो कभी कण्व आश्रम में प्रवेश भी नहीं किया, तो फिर इस इस्तृरी के साथ विवाह का तो कोई प्रेशनी ही नहीं है हमें लगता है कि हमारी राज रानी बनने का लोग इस दिस्क्री को यहां तक खीच लाया है और आप सब को इसने ध्रमित कर दिया स्वावी मुझ पर मित्या दोशारों कर ना करें अपने स्वयम करवनिशी के आश्रम में मुझसे प्रणे रिवेदन किया था क्या भी सब आप भूल गए त्रिया चरित्र के विशे में हमने बहुत कुछ सुना था किम तुँआज प्रतेक्ष ही देख लिया अपने स्वार से सिद्धी के लिए एक स्टरी असत्य को सत्य कहने से भी ले जाती नहीं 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 ऐसा नहीं है आपने आश्रम से जाते समय शीकर लोट कर आने का और मुझे अपने इस साथ ले जाने का बचन दिया था क्या आपने सब भूल गए क्या आप ये भी भूल गए कि अपने प्रेम के चिन्न सरू हमने मुझे एक मुद्रिका दी थी मुद्रिका हमने तुम्हें प्रेम चिनी के रूप में मुद्रिका दी थी तो कहां है वो मुद्रिका करने वाली प्रवंचिका तेरे नाट्टे की कथा कालपनिक है जिसमें कोई पात्र ही नहीं जिस मुद्रीका कि तुम चर्चा कर रही हो उसका तो कोई अस्तित्व ही नहीं हम अपने राज्जी सभा में किसी इस्त्रीक आपमान नहीं करना चाहते हैं इसलिए कटू शब्दों का प्रयोग ना करते हुए इतना ही कहेंगे कि तुम यहां से उसी मार्क से लौट जाओ जिस मार्क से आई थी तुम घरवती हो इसलिए हम राज्जी की ओर से तुम्हें आ राजपुरोहिजी आप प्रसुतितप इस सिस्त्री के व्यवस्था का दाइत्व समालें जैसी आपकी आग्या महाराज शकुत लें नहीं दिव्यांग ना मेनका की अनुपस्थिती हो तो यह स्वर्ग लोग सुणा सुणा लगता है क्यों दिविश्ण जी हां और आज मेनका की उपस्थिती से ऐसा लगता है कि स्वर्ग में हर्श उल्लास का वातावरन जाग उठा है देवर्शी देवर्शी आप चक्कित होने की कोई आवशक्ता नहीं है देवर्शी मैं स्वर्लोप में आया आवश्य हूँ किन्तु आपके पास नहीं है अर्थात मैं कठोर और पाशान हिर्दई माता के पास आया हूं उसके सोई हुई चेतना जगाने के लिए देवर्शी आपका आशय अभी भी स्पष्ट नहीं है हो जाएगा देवराज आप धैरे रखेंगे दिव्यांग ना अनश्वर मेन का मैं तुम से प्रश्ट कर रहा हूं जब तुम प्रिठ्वी पर गई थी तो अपनी अनश्वरता से उत्पन्द नश्वर चिन्द वहां क्यों छोड़कर आगई मात्रित्व जो संपूर्ण जगत में अमरित का सार है उसे अपमानित करने का अपराज क्यों कर डाला तुमने तुम्हारा माना सेदी मात्रितों के भार को नहीं उठा सकता था तो फिर उसे पर्श करने की अवशक्ता भी क्या थी मेन का मात्रितों और वत्सलता को यदि तुम्हारी चेतना खक्ष में प्रवेश वर्जित था तो फिर पृत्वी पर जाकर भोग की प्रवृत्वी को जागरित करने का कष्ठ क्यूं किया तुम्ने कि यदि तुम्हें धर्ती से उपर ही रहना था और धर्ती की भाती जन्द देकर अपनी ही उत्पत्ती को अपने ही वक्ष से लगाने में यदि तुम्हें संकोष था मेंका तो फिर तुमने जन्मी क्यूं दिया उस मानो शरीर को जो तुम्हारे दोश निर्दोश होकर भी श्राप की पीड़ा की भाती भूगत रही है मेंका तुमने अपने जीवन और यौन को अक्षय रखने के प्रहत्न में अपने ही पुत्री को अक्षय के अंधिकार मैं खाई में क्यों ढखेल दिया बताओ मेंका तुम्हारे पास क्या इसका कोई उत्तर है मेरी विवश्टा को समझिये देवर्शी एक बार स्वर्ग लोग लौट आने के पश्चात मैं अपनी विगत भूलों को भूल जाना चाहते हूं उस मेंखिया प्रिथवी लोक और प्रुथवी वासियों से अब मेरा कोई संब्ध नहीं है नारायड नारायड स्थान और लोक के परिवर्टन हो जाने से मेंका लोक भावणा माता और कुत्र के संब्ळ में कोई परिवर्टन नहीं हाता यदि ये ऐसा होता video तो जगत से माता ममता और महांता ये तीनों समात ही हो जाते कौन बतलाएगा कि क्या दोश था उस निर्दोश शकुंतला का तुम तो चली आई उसे धर्ती पर छोड़कर कि तो तुम्हारे जाते ही दुर्भाग्य के क्रूर पंजो ने उसे अपने पाश में दबोच लिया नौजाज शिशू हिंसक पशुओं के बीच धन्गोर वन में नितान तकेला मात फिर तो कि आशा में अपने हाथ पाओ भेगता रो रोकर करुणा का कल्पांद करता रहा कल अल्यान करें विधाता उसकंडवरिशी का जिन्होंने समय पर वहां पहुचकर उस नौजाद बालिका को शरण दी तब पश्चयात उसे अपने आश्रम में ले जाकर अपनी फुत्री की भागी उसका लालन पालन किया कि सयानी हुई तो राजा दुश्चंत वहां पहुचे उस पर मोहित होकर अपने प्रेम का निवेदन करने गंधर्वे विवाह भी कर डाला राजा दुश्चंत चले गए परंतु उनके जाने के पश्चयात उनकी मदुर्श मुतियों में खोई शकुंतला की जोली में आग पीरा रिशी दुर्वाशा का श्राप के उसका स्वामी उसे भूल जाएगा जब स्वामी की पास पहुची तो श्राप गर्स्थिती की मारी शकुंतला डंग रहे गए यह जानकर के राजा दुश्चंत उसे भूल चुके हैं में का वो आज घंगोर मन में अपने भावी सं अंतान को जन देने के लिए अपने जीवन के साथ शंगर्ष कर रही है नहीं शकुंतले विलाब करने से क्या होगा शकुंतला जब राजा दुश्चंत तुम्हें सुविधा प्रदान कर रहे थे तो फिर तुमने उसे अस्रिकर क्यों कर दिया अच्छा, अब हमारे साथ आश्रम लड़ चलो नहीं, मैं बाबा के पास नहीं जाओगी क्यों नहीं जाओगी? महरशिक कण्वा तुम्हारी करूण कथा सुनकर तुम्हारी सारी भूले शमा कर देंगे नहीं, आप मैं बाबा को अपना मुख नहीं दिखाऊगे शकुंतला, तुम अब मा बनने वाली हो, इधर उधर, कब तक, कहां तक भटकोगी, कहां तक भटकोगी माता के होते हुए पुत्री को भटकने की क्या आवश्यक्ता है चलो शकुंतला मेरे साथ, मैं तुम्हें सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने आई हूँ मैं अपनी भूल का प्रैश्चित करने आई हूँ पुत्री, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हारी माता हूँ, मेन का यह समय आश्चरी और प्रैश्ण करने का नहीं है शकुंतले, समय आने पर सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा, तुम चलो मेरे साथ, पुत्री पुत्री, नहाना, महराजा दुश्चन के आश्रे में जाना तुझे से कर रही था, बाबा के आश्रम में आना भी स्विकार नहीं है अब तो तेरा हित इसी में है कि तु अपने मा के साथ लौट जा, लौट जा बेटा बाबा को जाकर कहना कि उनके आश्रवाद से जब में संकर्ट से मुक्त हो जाऊंगी तब उनके में आश्रम में अवश्य दर्शन करने आऊंगी चलो पुटी, चलो मेरी साथ देवराज इंद्र को छोड़कर रिशी की शरण में हां रिशिवर, अपनी कुत्री शकुतला के लिए, ये विपदा की मारी है तथा गर्भुवती भी है इसके पत्ति महाराज दुश्यंत ने इसके साथ हन्याई किया है, अथवाईए कहें कि दुर्भाग के प्रबल है, ये विपद्ति से घिरी हुई है रिशिवर, कृपया मेरी पत्री को शरण दे मेनका, आश्रम में आश्राय लेने के लिए याचना करने के आविशक्ता नहीं होती, विपत्ति ग्रस्त प्राणियों के साहिता करना आश्रम वासियों का करता भी नहीं, परमधर्म होता है, तुम्हारी पुत्री शकुंतला एक महान पुत्र की माता बनेगी मेनका मेनका उस महान पुत्र के आगमन के साथ ही इसकी सारी विपनाओं का अंत हो जाएगा आपको कोटी कोटी धन्य वादरी शिवर शकुंत ले पुत्री अब तुम निर्भय होकर यहां रहो झाल